इस वर्ड एनिमेशन को बनाने के लिए पहले ही आपको काइने मास्टर को ओपिन कर लेना होगा इसके बाद मैं एक black color का background इंपोर्ट कर लूँगा तो इस background को मैं थोरा सा resize करने के बाद एक text layer ले लूँगा इसके उपर तो यहाँ पे मैं hello type कर रहा हूँ आप आपके हिसाब से कोई भी text या फिर कोई भी word लिख सकते हो इस text को resize करने के बाद मैं इसका color भी change कर दूँगा फ्रेंज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो please like, share and comment कर दीजेगा and मेरे channel creatorian को भी subscribe कर दीजेगा and bell icon पे click कर दीजेगा ताकि मेरा वीडियो आप सबसे पहले देख सको तो इस text का color change हने के बाद मैं इस text के उपर एक overlay का layer लाऊंगा तो मैं यहाँ overlay में जाके smokey section पे जाके fourth option चूज कर दूँगा तो यहाँ पे मैंने अपना animation भी चूज कर दिया हूँ तो इसके बाद मैं यह smokey का जो effect है उसको थोरा सा resize कर दूँगा तो इस effect को resize करने के बाद मैं आपको एक बार play करके दिखाता हूँ कि animation कैसा आया अब मैं और एक overlay ले लूँगा यहाँ पे तो मैं यहाँ पे liquid option पे जाके liquid color option पे जाके जो last वाला option है वो चूज कर दूँगा यहाँ से इसके बाद मैं इस animation या फिर overlay को duplicate कर दूँगा तो अब मैं इस animation को थोरा सा adjust करके आपको play करके दिखाता हूँ कि animation का जो effect है वो कैसा आया लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे और एक text का layer ले लूँगा और उस पे friends लिख दूँगा इस text का भी मैं color change कर दूँगा और उसके बाद मैं overlay में जाके इस text के लिए भी एक effect चूज कर दूँगा तो यहाँ पे मैं overlay में जाके liquid burst option में जाके इसका जो second वाला animation है वो चूज कर दूँगा यहाँ पे और एक overlay मैं यहाँ add करूँगा वो होगा speed का overlay वो जो आपने जो पहले ही वीडियो में देखा जो red color का जो घूमता हुआ एक animation है वो मैं add कर लूँगा यहाँ पे यह जो red color का animation है उसको भी मैं एक duplicate कर दूँगा और दोनों तरफ से आपको एक बहतरीन animation देखने को मिलेगा इसके बाद मैं next text को show करने के लिए यहाँ पे overlay यूज करूँगा as a transition तो यहाँ पे मैं annihilation के animation यूज कर रहा हूँ इसके बाद मैं यहाँ पे और एक text ले लिए लूँगा फ्रेंज अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो please like and share कर दीजेगा इस वीडियो को और मेरे चैनल creatorion को भी subscribe कर लिजेगा और bell icon को press कर दीजेगा ताकि मेरा व चेंज करने के बाद मैं यहाँ पे और एक overlay add कर दूँगा जो की होगा voltage का second last option वाला overlay तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि overlay यहाँ पे कैसे काम कर रहा है तो उसके बाद मैं यहाँ पे और एक text का layer लाऊंगा तो इस text को मैं थोड़ा सा resize कर दूँगा इसका जो color है वो भी चेंज कर दूँगा उसके बाद मैं यहाँ पे और एक overlay add कर दूँगा यह overlay है speed trace का second last option तो इस overlay को use करने के बाद मैं थोड़ा सा देख लूँगा कि यह overlay overall कैसा लग रहा है मेरे वीडियो के साथ तो इस overlay को थोड़ा सा adjust करने के बाद मैं यहाँ पे और एक overlay ले लूँगा अगर आप timing आपका जो animation का timing है आपका जो text appearance का जो time है वो सही करोगे तो आपका जो animation है वो बहुत ही बैतर ही नाएगा तो आप मैं यहाँ पे एक text का layer लेके उसके उपर मैं अपना channel का नाम जो है creatorian वो लिग दूँगा अब मैं firepower का overlay यूज करूँगा as a transition अब मैं यह जो creatorian करके जो text का layer है उसका in animation popset कर दूँगा उसके बाद मैं एक overlay ले ले लूँगा shattered करके तो यहाँ पे जो glass break का animation आया है last में वो बहुत ही realistic लग रहा है इसके बाद मैं यह जो animation है या फिट जो overlay है उसको थोड़ा से adjust कर दूँगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट कर दीजेगा और मेरे चैनल creatorian को भी subscribe कर लिजेगा तो ओवरले को एज़स्ट करने के बाद मैं जो last का overlay है उसको चूस कर लूँगा तो यहाँ पे मैं electric करके जो overlay है उसको चूस कर लिया हूँ फ्रेंज आप जरूर से कमेंट करके बताईएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा So that is it for today's video. I hope you liked it. So this is Shodhipal signing off. Bye-bye.